आज हम बात करने जा रहे हैं Jamia millia islamia के Entrance test के रिजल्ट के बारे में। तो आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो डिस्कस करने जा रहे हैं सेकंड लिस्ट के बारे में। कौन कौन से कोर्स ऐसे हैं जिसकी second list of selected candidate आ चुका है। तो हम जो है एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं course code M fifteen M A applied psychology की, ठीक है। फिर इसके बाद हम नेक्स्ट कोर्स देखेंगे। तो आपको इसमें सबसे पहले एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कब तक कंप्लीट करवानी है, आपके पास दो दिन है, सेवनटीन दिसंबर एंड एटीन दिसंबर। तो आपको कोशिश करना है एडमिशन जाके आप सेवनटीन दिसंबर को ही करवा लीजिएगा, ठीक है। एडमिशन के टाइम पे आप लोगों को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, यहाँ पर ये सारे डॉक्यूमेंट्स मेंशन है, ये आपको याद रखना है। आपको ओरिजिनल भी ले जाना है और फोटो स्टेट भी ले जाना है, ठीक है। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आप लोगों को कोई और डाउट होगा तो मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, तो आप उस वीडियो में जो है देख सकते हैं अगर आपको किसी पॉइंट पे कोई डाउट होगा तो। बाकी मैंने Entrance test के रिजल्ट की अलग से ही प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उसमें भी वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसमें आपको कट ऑफ ये सब चीज़ें दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट लिस्ट जो आएगी वो आएगी ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को, ये आपको इसमें याद रखना है। आइए हम इसमें कट ऑफ देख लेते हैं। Second list of selected candidate बात कर रहे हैं तो जनरल की गई है fifty four point seven five, मुस्लिम की forty eight point two five और मुस्लिम वोमेन की forty seven point two five, ठीक है। कट ऑफ मार्क्स देख लीजिए। इसके बाद हम सेलेक्टेड कैंडिडेट देखते हैं। सबसे पहले general and Muslim, Muslim women, ठीक है। आइए हम नेक्स्ट कोर्स देखते हैं एम फिफ्टीन के बाद। तो एम फिफ्टीन के बाद हम देखने जा रहे हैं M thirty three M A M S C mathematics, ठीक है। आइए इसमें भी आपको एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करवाने के लिए आपके पास दो दिन है, सेवनटीन दिसंबर एंड एटीन दिसंबर, ठीक है। नेक्स्ट लिस्ट जो आएगी वो आएगी ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को, ये आप याद रखना है। आइए इसमें कट ऑफ देख लेते हैं। जनरल की जो इसमें कट ऑफ गई है वो गई है twenty seven point seven five, मुस्लिम की गई है twenty two point seven five, मुस्लिम ओबीसी की ट्वेंटी और जे एन के की गई है twenty two point twenty point two five, ठीक है। Second list of selected candidate, ठीक है। आइए इसमें भी हम सेलेक्टेड कैंडिडेट देखते हैं, फिर हम नेक्स्ट कोर्स की बात करते हैं। सबसे पहले सिलेक्शन कैटेगरी जनरल, यहाँ पर आप इसमें अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। General sorry selection category next Muslim, मुस्लिम ओबीसी और जे के, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट लिस्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट जो हम देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं course code M seventy M S C disaster management, ठीक है। इसमें भी आपको एडमिशन फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करने के लिए आपके पास दो दिन है, seventeen December and eighteen December. Next list जो आएगी वो आएगी ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को। आइए इसमें कट ऑफ मार्क्स देख लेते हैं। जनरल की सीट इसमें खाली है, जो कट ऑफ मार्क्स गए हैं इसके सेवनटीन पॉइंट फाइव। आइए सेलेक्टेड कैंडिडेट भी देख लेते हैं। सिलेक्शन कैटेगरी जनरल, ठीक है। ठीक है, ये था हमारा कोर्स कोड M70 का Entrance test का रिजल्ट। Thank you.